हेलो स्टूडेंट्स, आज हम 5.3 एक्सरसाइज के थर्ड के लास्ट तीन पार्ट करेंगे, थर्ड का एट्थ, नाइन्थ और टेंथ पार्ट। तो चलिए स्टार्ट करते हैं एट्थ पार्ट से। थर्ड क्वेश्चन के एट्थ पार्ट में हमें गिवन है ए एन है हमारे पास फोर और डिफरेंस है टू और सम ऑफ एन टर्म्स हमारे पास माइनस फोर्टीन है। इस क्वेश्चन में हमने एन और फर्स्ट टर्म फाइंड आउट करनी है। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। सबसे पहले हमारे पास ए एन गिवन है। ए एन कितना गिवन है? फोर। तो ए एन की हमारे पास क्या आइडेंटिटी है? A plus N minus one into D four. तो यहाँ डी की वैल्यू पुट कर दो, डी तो हमें क्वेश्चन में गिवन है। तो A plus N minus one, D कितना हमारे पास two, A plus two N minus two equal to four. तो ए की वैल्यू कितनी आई है? फोर। ये नेगेटिव टू उधर जाके पॉजिटिव हो जाएगा और टू एन क्या हो जाएगा? नेगेटिव। तो हमारे पास ए की वैल्यू कितनी है? सिक्स माइनस टू एन। ठीक है, अब और हमें क्वेश्चन में क्या गिवन है? sn. sn हमें क्या दिया हुआ है? नेगेटिव फोर्टीन। sn की हमारे पास आइडेंटिटी है N by two, two A N minus one into D equal to negative fourteen. N by two, पहले डी की वैल्यू पुट कर दो, two A N minus one, D की वैल्यू हमारे पास कितनी है? टू माइनस फोर्टीन। अब यहाँ भी टू है, यहाँ भी टू है, टू कॉमन निकाल लो, N by two, two common निकाल लिया तो यहाँ बचा A plus N minus one equal to negative fourteen. ठीक है, टू हमने यहाँ से और यहाँ से कॉमन निकाल दिया, टू के साथ टू कैंसल, तो हमारे पास क्या बचा? N A plus N minus one equal to negative fourteen. अब ए की वैल्यू हमने निकाली है, ए की वैल्यू हमारे पास क्या है? सिक्स माइनस टू एन, यहाँ पुट कर दो। एन ए की वैल्यू हमारे पास कितनी है? Six minus two N plus N minus one equal to minus fourteen. तो N six minus one five minus two N plus N minus N equal to negative fourteen. अब एन को अंदर मल्टीप्लाई कर दो तो ये क्या आ जाएगा? Five N minus N square negative fourteen, negative N square plus five N, ये नेगेटिव फोर्टीन इधर जाके क्या हो जाएगा? पॉजिटिव फोर्टीन। अब हमारे पास एन स्क्वायर नेगेटिव है तो इसे पहले पॉजिटिव कर लो, फिर टर्म स्प्लिट करेंगे, तो नेगेटिव कॉमन निकाल दो, तो N square negative five N negative fourteen equal to zero. तो हमारे पास क्या इक्वेशन बची? N square negative five N और नेगेटिव फोर्टीन। ठीक है, अब हमने इसके टर्म स्प्लिट लगा करनी है, तो हमारे पास मल्टीप्लिकेशन आ चाहिए, आनी चाहिए नेगेटिव फोर्टीन और एडिशन आना चाहिए माइनस फाइव। तो क्या फैक्टर बनेंगे? माइनस सेवन एन और प्लस टू एन।
क्योंकि negative seven into plus two fourteen, negative seven plus two minus five. ठीक है, इसमें से n कॉमन निकाल दो तो n माइनस सेवन और टू कॉमन निकाल दो n माइनस सेवन। अब दोनों में से n माइनस सेवन कॉमन आ गया और n प्लस टू। अब n minus seven equal to zero, तो n की वैल्यू क्या आ गई seven, n plus two equal to zero और n की वैल्यू क्या आ गई नेगेटिव टू। n कभी नेगेटिव हो नहीं सकता तो ये रिजेक्ट हो गया। ठीक है, तो n की वैल्यू हमारे पास कितनी आ गई सेवन। अब और हमने क्या फाइंड आउट करना है a, तो फ्रॉम वन a की वैल्यू हमारे पास क्या थी सिक्स माइनस टू एन। अब n की वैल्यू हमारे पास सेवन है तो यहाँ सेवन पुट कर दो, तो six minus seven into two fourteen, तो a की वैल्यू हमारे पास कितनी आ गई नेगेटिव एट। तो n हमारे पास सेवन है और a हमारे पास क्या है नेगेटिव एट। तो चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन पर। थर्ड का नाइन्थ पार्ट, इसमें हमारे पास a गिवन है थ्री, n गिवन है एट और sn हमारे पास है वन नाइन टू। इसमें हमने बस कॉमन डिफरेंस फाइंड आउट करना है d। तो स्टार्ट करते हैं थर्ड का नाइन्थ पार्ट। हमारे पास sn कितना गिवन है वन नाइन्टी टू, तो sn की हमारे पास आइडेंटिटी क्या है n by two, two A n minus one into D equal to one ninety two. ठीक है, और n हमारे पास कितना है एट, यहाँ एट पुट कर दो, और a की वैल्यू हमारे पास कितनी है थ्री, तो टू इंटू थ्री, n की वैल्यू क्या है एट, एट माइनस वन, d हमने फाइंड आउट करना है। ठीक है, तो एट टू एट के साथ कैंसिल हो जाएगा तो four, three into two six, eight minus one seven और one ninety two, six plus seven D one ninety two divide by four, तो ये फोर के साथ कैंसिल हो जाएगा, four four the sixteen, nineteen minus sixteen three, four eight the thirty two, तो सिक्स प्लस सेवन डी कितना आ गया फोर्टी एट, तो सेवन डी कितना आ गया फोर्टी एट माइनस सिक्स, तो seven D forty eight minus six is forty two. अब डी की वैल्यू कितनी है फोर्टी टू डिवाइड बाय सेवन, तो सेवन सिक्स द फोर्टी टू, तो डी की वैल्यू हमारे पास कितनी आ गई सिक्स। तो ये था हमारा थर्ड का नाइन्थ पार्ट। तो चलते हैं अब थर्ड का लास्ट पार्ट टेंथ पार्ट। थर्ड का टेंथ पार्ट, इसमें हमें दिया गया है लास्ट टर्म ट्वेंटी एट और सम ऑफ एन टर्म्स दिया हुआ है forty four and there are total nine terms और एन हमें दिया हुआ है नाइन। तो हमने इसमें क्या फाइंड आउट करना है, फर्स्ट टर्म फाइंड आउट करनी है, ए फाइंड आउट करना है। तो हमारे पास एल दिया हुआ है 28 और टोटल टर्म्स कितनी है 9, कितनी है 9, तो इट मीन्स हमारे पास नाइन्थ टर्म कितनी है 28 और sn हमारे पास कितना है 144, यानी 9 टर्म्स का सम कितना है 144। तो sn का हम आइडेंटिटी लगाएंगे n by two A plus A N, क्योंकि हमारे पास लास्ट टर्म गिवन है तो हम क्या टर्म यूज करेंगे ए प्लस ए एन। तो एन हमारे पास कितना दिया हुआ है 9, तो नाइन बाई टू ए हमने फाइंड आउट करना है और एनथ टर्म हमारे पास कितनी दी हुई है 28। A plus 28 144, ये नाइन बाई टू है तो क्या हो जाएगा टू बाय नाइन। अब ये 9 के टेबल पे कैंसिल हो जाएगा, नाइन वन का नाइन, फोर्टीन माइनस नाइन फाइव, तो या 54 आ गया, नाइन सिक्स द fifty four. A plus twenty eight, sixteen into two thirty two, तो हमारे पास ए की वैल्यू कितनी आ गई thirty two minus twenty eight, तो thirty two minus twenty eight is four, तो हमारे पास फर्स्ट टर्म कितनी आ गई 4। तो 5.3 का थर्ड क्वेश्चन कंप्लीट है, कंप्लीट हो गया। तो नेक्स्ट वीडियो में हम नेक्स्ट क्वेश्चन करेंगे। Thanks for watching.